नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आपके अपने चैनल एक्सप्लोरिंग मायसेल्फ में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप इस वक्त मेरा ये वीडियो देख रहे हो तो शायद हो सकता है कि आप भी मेरी ही तरह एक सस्ता सुंदर टिकाऊ वाला सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो और क्या पता हो सकता है कि आपके उन सारे सवालों का जवाब यहीं मिल जाए। तो आप सभी से ये अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरे अंत तक बिना स्किप किए हुए जरूर देखिएगा और पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे जरूर लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, आज की हमारे इस वीडियो में हम दो चीजों पे मेनली फोकस करेंगे। पहला, एक तो इसका वीडियो क्वालिटी कैसा है और दूसरा जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और शायद जिसके लिए आप भी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हो, बाइक चलाते हुए हेलमेट के अंदर से जब हम बात करते हैं उसका वॉइस क्वालिटी कैसा रहता है और हाई स्पीड में जब विंड नॉइस या फिर विंड ब्लास्ट बहुत ज्यादा होता है तब हमारा वॉइस का क्वालिटी कैसा रहता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
गुड मॉर्निंग दोस्तों,
दोस्तों, यहाँ पे एक चीज नोटिस कीजिए, मैं बेसमेंट पे हूँ, मैंने बाइक स्टार्ट किया, गियर भी डाला और चलने भी लगा, फिर भी उसका कोई असर या फिर आवाज सुनाई नहीं दिया।
फिलहाल में मैंने एक एक्शन कैमरा ली है, अभी उसको पहली बार टेस्ट कर रहा हूँ अपनी मोटरसाइकिल पे, वो भी एग्जैक्टली एक वीक बाद। अभी मैं फ़िलहाल एक टेस्ट कर रहा हूँ, तो वो टेस्ट में कैसा परफॉर्म करता है उसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक जुगाड़ भी लगाया हूँ, ठीक है। तो वो जुगाड़ कैसे काम करता है सिटीज़ में, हाईवेज़ में, वो सब देखने के बाद ही मैं आपको बताऊंगा भाई कि इसका क्या है और क्या नहीं है, इसका क्या जुगाड़ मैं लगाया हूँ और जुगाड़ ना लगाने से क्या क्या दिक्कतें आ सकती है। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ।
यहाँ देखिए, यहाँ पे अभी मैं रास्ते में हूँ, फिर भी आसपास का कोई भी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही जब मैं बात कर रहा हूँ।
फिलहाल तो मुझे ये भी पता नहीं है कि वीडियो कैसे आ रही है, बोले तो कि जैसा आना चाहिए वैसा है क्या, फिर मुझे थोड़ा इसका जो लोकेशन मैं माउंट किया हूँ हेलमेट में उसको भी थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। वो तो मैं जब कहीं पे रुकूंगा तब पता चलेगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है।
ये देखिए, अभी मैं तीस के स्पीड में हूँ और बाहर का कोई भी नॉइस हमारे इस वीडियो को इम्पैक्ट नहीं कर रहा है। साठ के स्पीड में भी बाहर का कोई भी नॉइस हमारे वीडियो को इम्पैक्ट नहीं कर रही है।
तो अभी हम तो सिटी के अंदर ही हैं, तो अभी हमको ये भी देखना है कि ये जब चलाते हुए इतना विंड नॉइज़ आ रहा है तो इसका इम्पैक्ट अपना वीडियो पे कितना हो रहा है।
कि मतलब मान लो कि साठ सत्तर में जाता है तो उसका साउंड, विंड का नॉइज़ जो आता है वो कैसे रहता है, या फिर जब सौ में जाते हैं तो कैसा होता है, या फिर थोड़ा और आगे जाते हैं तो उसका साउंड वीडियो के ऊपर कैसा इम्पैक्ट होता है। तो अगर सब कुछ सही है तो मैं आपको शायद बारह तेरह हज़ार रुपया का मतलब इजाफा करवा सकता हूँ। मुझे भी नहीं इन्वेस्ट करना है उतना अभी फ़िलहाल।
नब्बे के स्पीड में भी आवाज़ बिल्कुल क्लियर है।
दोस्तों अभी हम थोड़े दूर आ चुके हैं, यह है होसकोटे, मतलब होसकोटे की तरफ चल पड़े हैं। तो जो लोग बैंगलोर में रहते हैं और थोड़ा बहुत घूमते रहते हैं तो उसको तो ये जगह पता ही होगा। उसे को अटेंड करने जा रहे हैं। वैसे मेरे साथ मेरा दो तीन साथी और भी था, लेकिन मेरा दिक्कत क्या हुआ, बीच में मुझे रुकना पड़ा।
ये देखिए दोस्तों, इस वक्त मेरे आगे पीछे दाहिने बाएं चारों तरफ ट्रैफिक है, पर इतना ट्रैफिक होते हुए भी उसका कोई भी नॉइज हमारे इस वीडियो के वॉइस क्वालिटी को कोई भी इंटरफेरेंस नहीं कर पा रही है।
तो अभी पता नहीं अस्सी नब्बे के स्पीड में मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, इसमें कोई इको भी हो रहा है कि नहीं वो भी मुझे पता नहीं चल रहेगा जब तक मैं इसको खोल के या फिर इसका जो वीडियो फुटेजेस मैं ले रहा हूँ वो देख सकूँ। मुझे लगता है अभी जो मोबाइल सॉरी ये जो चेन माउंट मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका तो एक जे क्लिप है, जे जे टाइप का, वो शायद आपको भी पता होगा। उसको थोड़ा शायद मुझे चेंज करना पड़े या फिर दूसरा कुछ जुगाड़ कर लगाना पड़े।
एक सौ दस के स्पीड में भी आवाज़ की क्लैरिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखिए, अभी मैं लगभग एक सौ बीस के स्पीड में हूं, ना तो विंड नॉइस या फिर विंड ब्लास्ट का कोई भी असर हमारे वॉइस में इंपैक्ट नहीं हो रहा है।
तो दोस्तों इस व्लॉग में मुझे सिर्फ इतना ही देखना था कि मैं जो जुगाड़ लगाया हूँ अपने वॉइस ओवर के लिए, मतलब विद इन the helmet अगर मैं बात करता हूँ तो वो बात कैसी आती है या नहीं आती है। तो अगर सब कुछ सही आ रहा है तो ये मैं वीडियो अपलोड करूँगा, नहीं तो नहीं करूँगा, कुछ दूसरे जुगाड़ लगाऊंगा और उसके बाद अपलोड करूँगा। देखते हैं। मस्ताना प्यार मेरा रंगीन नजारा, धड़कन ये कहती है समझो इशारा, आज से जाने मन दिल है तुम्हारा। मुझे पता है मैं बक, बहुत बकवास गाता हूँ, पर फिर भी मैं खुद को सुनाने के लिए गा लेता हूँ। वो क्या है ना, हर बार हर एक को इम्प्रेस करना थोड़ा नहीं जरूरी है, कभी कभी खुद को भी इम्प्रेस कर लिया करो भाई, है ना।
तो ये थी दोस्तों हमारी आज की D J I Osmo Action four cam की माइक टेस्टिंग, वो भी हेलमेट के अंदर से and C type wired connector के साथ। I am really impressed with the voice quality on low speed, high speed, city traffic, highways, without wind blast and wind blast के साथ। I am really really impressed. चलो इस बहाने तो मेरा वायरलेस माइक खरीदने की अभी बिल्कुल जरूरत नहीं है। मेरा तेरह चौदह हजार तो मैंने ऐसे ही बचा लिया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपके बहुत सारे सवालों का जवाब अब तक आपको मिल गया होगा। और फिर भी अगर मन में आपके इस बारे में कोई दूसरा और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, मैं जल्द ही कोशिश करूंगा उन सारे सवालों का जवाब देने के लिए। और हाँ, जैसे मैंने इस वीडियो के शुरुआत में कहा था, अब भी कह रहा हूं कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपको पता है आपको क्या करना है। तो चलिए दोस्तों, आपका और हमारा मुलाकात बहुत ही जल्दी होने वाला है अपना D J I Osmo Action four कैमरे की खासियत, इसका डिपेंडेंसी और इसका खामी के बारे में बात करने। जब मैं बात करूंगा वो एक एंड यूजर पर्सपेक्टिव से बात करूंगा ताकि आप अपना फैसला सही से ले सके। चलिए फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।